नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपनी YouTube channel quality content studio पर। तो दोस्तों हम पढ़ रहे हैं UP B.Ed प्रवेश परीक्षा 2022 और यूपी ट्रिपल एस सी यानी कि UP लेखपाल भर्ती 2022 से संबंधित इसके Static GK और करंट के संबंध में। यदि दोस्तों आप UP B.ED और UP लेखपाल के अलावा किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए भी दोस्तों ये Static GK और करंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप भी इसे पढ़ सकते हैं। Static GK की सीरीज़ में दोस्तों हम Static GK को करंट पॉइंट ऑफ व्यू से यानी कि करंट को जोड़कर पढ़ेंगे ताकि एक भी एग्जाम में क्वेश्चन दोस्तों हमसे छूट ना पाए। Static GK की इस सीरीज़ के अंतर्गत दोस्तों हम लोग पढ़ रहे हैं मध्यकालीन इतिहास को, और मध्यकालीन इतिहास के अंतर्गत दोस्तों हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं दिल्ली सल्तनत को। बचा दोस्तों मुगल वंश, तो मुगल वंश का एक पार्ट हम लोग कवर कर चुके हैं। आज के पार्ट में दोस्तों हम लोग अकबर, जहांगीर और शाहजहां और औरंगजेब के संबंध में जानेंगे। ये हमारा मुगल काल का अंतिम पार्ट है जो PART-02 है। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि गुजरात विजय के उपलक्ष्य में अकबर ने निम्न में से किसका निर्माण करवाया था? जामा मस्जिद का, बुलंद दरवाजे का, इलाहाबाद के किले का, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, बुलंद दरवाजे का निर्माण दोस्तों गुजरात विजय के उपलक्ष्य में अकबर ने करवाया था। कहाँ पर? तो फतेहपुर सिकरी में। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि बुलंद दरवाज़ा कहाँ स्थित है? अभी दोस्तों हमने पढ़ा था कि बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सिकरी में स्थित है और फतेहपुर सिकरी दोस्तों पड़ता है उत्तर प्रदेश में। इस प्रकार इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Third number question है हमारा कि अकबर के राज्यकाल में निम्नलिखित में से कौन सी दरबारी भाषा प्रचलित थी? अरबी, अफगानी, तुर्की या फिर फारसी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। और अकबर के राज्यकाल में दोस्तों फारसी भाषा दरबारी भाषा मानी जाती थी। फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि मुगल काल में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किसने किया था? यानी कि सोने की मुद्राएं या सोने के सिक्के सबसे पहले किसने जारी किए थे? अकबर ने, बाबर ने, हुमायूं ने या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, अकबर ने दोस्तों सर्वप्रथम मुगल काल के इतिहास में स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किया था। फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर की सैन्य व्यवस्था किस पर आधारित थी? साम्यवाद पर, जागीरदारी पर, मनसबदारी पर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, मनसबदारी व्यवस्था पर दोस्तों अकबर की सैन्य व्यवस्था आधारित थी। सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि मुगलकालीन प्रशासन में सर्वप्रथम मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया था? जहांगीर ने, बाबर ने, अकबर ने या फिर हुमायूं ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, अकबर ने दोस्तों मनसबदारी प्रणाली की शुरुआत की थी और इसी प्रणाली के आधार पर दोस्तों वह सैन्य व्यवस्था संचालित करता था।
सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर ने सर्वप्रथम तीर्थ यात्रा कर कब समाप्त किया था? पंद्रह सौ तिरसठ, पंद्रह सौ बासठ, पंद्रह सौ अस्सी या फिर पंद्रह सौ पैंसठ में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में दोस्तों अकबर ने तीर्थ यात्रा कर को समाप्त कर दिया था। एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भू राजस्व व्यवस्था की नीति आईने ए दहसाला किसके द्वारा बनाई गई थी? तो दोस्तों एक भू व्यवस्था की ये नीति थी जिसका नाम था आईने दहसाला। इसकी शुरुआत या इसकी स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, राजा टोडरमल। राजा टोडरमल दोस्तों अकबर के वित्त मंत्री थे। नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर ने जजिया कर कब समाप्त किया था? पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में या फिर पंद्रह सौ अस्सी ईस्वी में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में दोस्तों उसने जजिया कर को समाप्त किया था, जबकि पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में दोस्तों उसने तीर्थ यात्रा कर को समाप्त किया था। टेन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि टोडरमल किसके प्रधानमंत्री थे? अकबर के, शेरशाह सूरी के, उपयुक्त दोनों के या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों के। राजा टोडरमल दोस्तों अकबर के भी प्रधानमंत्री या वित्त मंत्री थे। इसके पूर्व दोस्तों वे शेरशाह सूरी के शासनकाल में भी काम कर चुके थे एज अ प्रधानमंत्री के रूप में। इलेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर ने राजा टोडरमल को कौन सी उपाधि दी थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, दीवान अशरफ की उपाधि दोस्तों अकबर ने राजा टोडरमल जी को दी थी। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है हमारा कि भू राजस्व के क्षेत्र में शेरशाह और अकबर के बीच की कड़ी कौन था? राजा बीरबल, फैजी, भारमल या फिर राजा टोडरमल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, राजा टोडरमल। जैसा कि दोस्तों हम जानते हैं कि शेरशाह सूरी और अकबर के शासनकाल में एज आ वित्त मंत्री राजा टोडरमल काम कर चुके थे और वित्त मंत्री के नाते होते हुए दोस्तों दोनों के शासनकाल में एक जैसी भू राजस्व के क्षेत्र में नीतियां अपनाई थी राजा टोडरमल ने। तो इस प्रकार दोस्तों शेरशाह सूरी और अकबर के बीच की कड़ी कौन था? तो राजा टोडरमल। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर के प्रशासन में सैन्य विभाग के प्रधान को कहा जाता था? मीर बख्शी, दीवान, मलिक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, मीर बख्शी दोस्तों कहा जाता था अकबर के प्रशासन में सैन्य विभाग के प्रधान को। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि दसवंत और बसावन प्रसिद्ध चित्रकार किस मुगल सम्राट के राज दरबार में थे? अकबर के, बाबर के, हुमायूं के या फिर जहांगीर के? इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, अकबर के दरबारी दोस्तों चित्रकार थे दसवंत और बसावन।
फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि महाभारत का फारसी अनुवाद रजनामा के रचयिता कौन है? तो दोस्तों महाभारत का फारसी अनुवाद किस नाम से जाना जाता है? तो रजनामा से। इसके रचयिता कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बदायूनी। बदायूनी ने दोस्तों रजनामा की रचना की थी, जो महाभारत का फारसी अनुवाद माना जाता है। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि महाभारत का फारसी अनुवाद रजनामा में किस चित्रकार के चित्र अंकित हैं? दसवंत के, बसावन के, मंसूर के या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, दसवंत के चित्र दोस्तों अंकित है महाभारत की फारसी अनुवाद रजनामा में। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि रामचरितमानस के रचयिता तुलसीदास किस मुगल शासक के समकालीन थे? क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी यूनिक है, आपसे पूछा जा सकता है। इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, अकबर के। एटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि रामायण का फारसी अनुवाद बदायूनी ने किसके शासनकाल में किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, अकबर के शासनकाल में दोस्तों बदायूनी ने महाभारत का भी अनुवाद किया था और रामायण का भी फारसी अनुवाद किया था। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक के शासनकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है? क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपसे पूछा जा सकता है कि हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल या स्वर्णयुग किसके शासनकाल को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, अकबर के शासनकाल में दोस्तों हिंदी साहित्य का काफ़ी विकास हुआ था। यही कारण है कि दोस्तों अकबर के शासनकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित किस मुगल शासक को आ, हिंदी गीतों की रचना का श्रेय प्राप्त है, यानी कि किसने दोस्तों हिंदी गीतों की रचना की है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, अकबर ने। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर का सुप्रसिद्ध संगीतकार तानसेन का मूल नाम क्या था? बहादुर, रमेश दास, महेश दास या फिर रामतनु पांडे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, रामतनु पांडे दोस्तों तानसेन का मूल नाम या वास्तविक नाम था। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर का सबसे करीबी मित्र बीरबल का मूल नाम क्या था? रमेश दास, महेश दास, बहादुर या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, बीरबल का मूल नाम दोस्तों महेश दास था। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सुप्रसिद्ध संगीतकार तानसेन को अकबर ने कौन सी उपाधि से विभूषित किया था? गाजी की उपाधि से, मलिक की उपाधि से, कंठाभरणवासी विलास की उपाधि से या फिर सुल्तान की उपाधि से? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कंठाभरणवासी विलास की उपाधि से दोस्तों अकबर ने तानसेन को सम्मानित या विभूषित किया था। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि तानसेन का मकबरा कहाँ स्थित है? आगरा में, दिल्ली में, लाहौर में या फिर ग्वालियर में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों, तानसेन का मकबरा ग्वालियर में स्थित है।
25 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर ने किसे कवि प्रिय या कविराज की उपाधि दी थी? बीरबल को, फैजी को, तानसेन को या फिर बैरम खां को? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, बीरबल को दोस्तों अकबर ने कवि प्रिय या कविराज की उपाधि दी थी, जबकि दोस्तों रामतनु पांडे को यानी कि तानसेन को कंठाभरणवासी विलास की उपाधि से सम्मानित किया था अकबर ने। 26 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि दीन ए इलाही एक नए धर्म की शुरुआत किस शासक ने की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने, बलबन ने, जहांगीर ने या फिर अकबर ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, अकबर ने दोस्तों एक नए धर्म की शुरुआत की थी जिससे दीन ए इलाही के नाम से जाना जाता था। 27 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस इतिहासकार ने कहा था कि दीन ए इलाही अकबर की भूल का स्मारक था, बुद्धिमानी का नहीं? ईश्वरी प्रसाद ने, स्मिथ ने, कीन्स ने या फिर लेनपूल ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ये कथन कहा था स्मिथ ने। 28 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस इतिहासकार ने दीन इलाही को एक धर्म की संज्ञा दी थी? अबुल फजल ने, नेलपूल ने, स्मिथ ने या फिर बदायूनी ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, अबुल फजल ने दोस्तों दीन इलाही को एक धर्म की संज्ञा दी थी। 29 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर ने धार्मिक विचार विमर्श करने के लिए किसका निर्माण करवाया था? पंचमहल का, बुलंद दरवाजे का, इबादत खाने का या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, इबादत खाने का निर्माण दोस्तों अकबर ने धार्मिक विचार विमर्श करने के लिए करवाया था। इबादत खाना दोस्तों एक ऐसा स्थान होता था जहां पर सभी धर्म के धर्मगुरु बैठते थे और धर्म के प्रति विचार विमर्श करते थे। थर्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबरनामा के रचयिता कौन है? बदायूनी, इसामी, अबुल फजल या फिर अकबर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, अबुल फजल ने दोस्तों अकबरनामा की रचना की थी। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबरनामा के तीसरे खंड आईने अकबरी पुस्तक के लेखक कौन हैं? दोस्तों सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि आईने अकबरी अकबरनामा का तीसरा खंड माना जाता है। इसके लेखक हैं दोस्तों अबुल फजल। अबुल फजल ने ही दोस्तों अकबरनामा की रचना की थी, उसी का तीसरा खंड माना जाता है आईने अकबरी। इसकी भी रचना दोस्तों अबुल फजल ने ही की थी। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस इतिहासकार ने अकबर को इस्लाम धर्म का दुश्मन की संज्ञा दी है, यानी कि इस्लाम का दुश्मन अकबर को किसने कहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, बदायूनी ने। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है हमारा कि पंचमहल का निर्माण किसने करवाया था? अकबर ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने या फिर औरंगजेब ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, पंचमहल का निर्माण दोस्तों अकबर ने करवाया था।
थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि आगरा के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने, अकबर ने, जहांगीर ने या फिर हुमायूं ने? क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपसे पूछा जा सकता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अकबर ने दोस्तों आगरा के लाल किले का निर्माण करवाया था, जबकि दोस्तों दिल्ली के लाल किले का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस स्मारक का निर्माण अकबर ने नहीं करवाया था? जोधाबाई महल का निर्माण, इलाहाबाद के किले का निर्माण, अलाई दरवाजे का निर्माण या फिर हुमायूं के मकबरे का निर्माण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, अलाई दरवाजे का निर्माण दोस्तों अकबर ने नहीं बल्कि अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। हालांकि दोस्तों हुमायूं के मकबरे का निर्माण गुलबदन बेगम ने करवाया था, लेकिन दोस्तों अकबर ने इस काम को पूरा करवाया था, इस कारण अकबर ने हुमायूं का मकबरे का निर्माण करवाया था, ये कहा जाता है। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सी इमारत फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है? दीवाने खास, पंचमहल, जोधाबाई का महल या फिर हुमायूं का मकबरा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, हुमायूं का मकबरा दोस्तों फतेहपुर सीकरी में नहीं बल्कि ये स्थित है दोस्तों दिल्ली में, जबकि दोस्तों दीवाने खास, पंचमहल और जोधाबाई का महल ये तीनों इमारतें दोस्तों फतेहपुर सीकरी में स्थित है और इन तीनों का निर्माण दोस्तों अकबर ने करवाया था। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? बुलंद दरवाजे का, पंचमहल का, लाहौर के किले का या फिर जोधाबाई महल का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, पंचमहल का नक्शा दोस्तों बौद्ध विहार की तरह प्रतीत होता है। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर द्वारा बनाई गई श्रेष्ठतम इमारतें पाई जाती हैं इलाहाबाद के किले में, फतेहपुर सीकरी में, लाहौर के किले में या फिर आगरा के किले में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, फतेहपुर सीकरी में दोस्तों ज़्यादातर जितनी श्रेष्ठतम इमारतें हैं वो अकबर द्वारा बनवाई गई हैं, ये स्थित है दोस्तों फतेहपुर सीकरी में। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल बादशाह को रानी एलिजाबेथ प्रथम का समकालीन माना जाता है? क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपसे पूछा जा सकता है कि एलिजाबेथ प्रथम किसके समकालीन थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, अकबर के। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज व्यक्ति का नाम था? फ्रांसीसी प्रथम, पीटर बर्ग, रॉल्फ फिच या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C, Ralph Fitch. Forty one number question है हमारा कि हल्दी घाटी का युद्ध सन पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में किसके मध्य हुआ था? अकबर और महाराणा प्रताप, मान सिंह और आदम खां, अकबर और बैरम खां या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, अकबर और महाराणा प्रताप के मध्य दोस्तों हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। कब? तो पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में।
42 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? 1544 में, 1556 में, 1576 में या फिर 1555 में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 1556 ईस्वी में दोस्तों पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था। और पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था दोस्तों 1526 ईस्वी में। ये भी पॉइंट आपने याद रखना है। 43 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि पानीपत का द्वितीय युद्ध किसके मध्य हुआ था? अकबर और बैरम खां, हेमू और मानसिंह, हेमू और आसफ खां या फिर हेमू और बैरम खां के मध्य। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हेमू और बैरम खां के मध्य दोस्तों पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था। हेमू दोस्तों उस समय दिल्ली का शासक था और बैरम खां दोस्तों अकबर का सेनापति था। 44 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि इलाही संवत की शुरुआत किसने की थी? बाबर, फिरोज शाह तुगलक, अकबर या फिर बलबन ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी इलाही संवत की शुरुआत दोस्तों अब अकबर ने की थी। 45 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के निर्माण हेतु भूमि अनुदान में दी थी? जी दोस्तों आज का जो स्वर्ण मंदिर स्थित है अमृतसर में, उसकी जमीन किसने दी थी बनवाने के लिए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए अकबर ने दोस्तों उसको बनवाने के लिए जमीन अनुदान में दी थी। 46 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? गुजरात में, दिल्ली में, फतेहपुर सिकरी में या फिर सिकंदरा में? इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सिकंदरा में दोस्तों अकबर का मकबरा स्थित है। 47 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर प्रेम से जहांगीर को किस नाम से पुकारता था? जहांगीर दोस्तों अकबर का पुत्र था और अकबर उसे प्रेम से किस नाम से पुकारता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी शेखू बाबा के नाम से। 48 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि जहांगीर का बचपन का नाम क्या था? फरीद, जहांगीर, रामतनु पांडे या फिर सलीम? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सलीम दोस्तों जहांगीर का बचपन का नाम था, जबकि दोस्तों अकबर उसे प्रेम से शेखू बाबा के नाम से भी पुकारता था। 49 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक ने सिख गुरु अर्जुन देव को फांसी दी थी? शाहजहां, अकबर, जहांगीर या फिर बाबर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी जहांगीर ने दोस्तों सिख गुरु अर्जुन देव को फांसी दे दी थी। 50 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि जहांगीर के काल में मुगल दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? We Smith, James प्रथम, थॉमस रो या फिर कैप्टन हॉकिंस? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D captain Hawkins, जिन्हें हम कैप्टन विलियम हॉकिंस के नाम से भी जानते हैं। ये दोस्तों जहांगीर के दरबार में आने वाले पहले अंग्रेज व्यक्ति थे। 51 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि जहांगीर ने किस अंग्रेज राजदूत को इंग्लिश खां की उपाधि प्रदान की थी? दोस्तों सबसे पहला अंग्रेज कौन आया था जहांगीर के दरबार में? इसका सही आंसर हो जाएगा option number B captain Hawkins, और कैप्टन हॉकिंस को ही दोस्तों जहांगीर ने इंग्लिश खां की उपाधि से सम्मानित किया था।
52 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने का फरमान दिया था? यानी कि सर्वप्रथम दोस्तों ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने की आज्ञा किसने दी थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए जहांगीर ने। 53 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम ने सर्वप्रथम किसे राजदूत के रूप में मुगल शासक जहांगीर के दरबार में भेजा था? थॉमस रो को, विलियम हॉकिंस को, जेम्स द्वितीय को या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों विलियम हॉकिंस यानी कि कैप्टन हॉकिंस को सर्वप्रथम जहांगीर के दरबार में इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम ने भेजा था। 54 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी गुरु अर्जुन देव ने। दोस्तों राजकुमार खुसरो ये जहांगीर का पुत्र था और ये दोस्तों राजगद्दी के लिए जहांगीर के काल में उसके विरुद्ध काफ़ी विद्रोह कर रहा था और जब दोस्तों जहांगीर ने इसको पकड़ना चाहा, इसके विद्रोह को दबाना चाहा, तब ये दोस्तों भाग जाता है और इसकी सहायता दोस्तों करते हैं गुरु अर्जुन देव धन के रूप में। इसके अलावा दोस्तों गुरु अर्जुन देव इसे आशीर्वाद भी देते हैं। इसे चिढ़ कर दोस्तों जहांगीर गुरु अर्जुन देव को फांसी पर चढ़ा देते हैं। 55 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से नूर जहां का वास्तविक नाम था? बेगम हजरत, सलीमा, मेहरुन्निसा या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी नूर जहां का वास्तविक नाम दोस्तों मेहरुन्निसा था। नूर जहां दोस्तों जहांगीर की पत्नी थी। 56 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित शासकों में से किसके शासनकाल में चित्रकला का स्वर्ण युग कहा जाता है? दोस्तों अभी हमने पढ़ा था कि हिंदी साहित्य कला का स्वर्ण काल किसे कहा जाता है, तो वो कहा जाता है दोस्तों अकबर के शासनकाल को। अब पूछा गया है दोस्तों कि चित्रकला का स्वर्ण युग की किसके शासनकाल को कहा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जहांगीर के शासनकाल को दोस्तों चित्रकला का स्वर्ण युग कहा जाता है। 57 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक ने सर्वप्रथम तंबाकू पर प्रतिबंध लगाया था? अकबर ने, जहांगीर ने, औरंगजेब ने या फिर शाहजहां ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी जहांगीर ने दोस्तों सर्वप्रथम तंबाकू पर प्रतिबंध लगाया था। हालांकि दोस्तों जहांगीर खुद ही बहुत नशे में रहता था, ये काफ़ी नशा खुद करता था। 58 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस मुगल शासक ने सर्वप्रथम राजा की आकृति से युक्त सिक्के चलवाए थे? यानी कि सिक्कों पर दोस्तों राजा की आकृति सबसे पहले किसने बनवाई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी जहांगीर ने।
59 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि इनमें से किस मुगल शासक ने अपनी आत्मकथा लिखी थी? बाबर ने, जहांगीर ने, उपयुक्त दोनों ने या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त दोनों ने। यानी कि दोस्तों मुगल काल में दो शासक रहे हैं, एक बाबर और जहांगीर। इन्होंने दोस्तों अपनी आत्मकथा लिखी थी। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी किस नाम से लिखी थी? तो दोस्तों जहांगीर की आत्मकथा का नाम था तुजुक ए जहांगीरी। ये किस भाषा में लिखी गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, फारसी भाषा। सिक्सटी वन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि जहांगीर के दरबार में पशु पंछी चित्रकारी का विशेषज्ञ था। यानी कि दोस्तों जहांगीर के दरबार में सबसे अच्छे पशु पंछी के चित्र कौन बनाता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B, Mansur. Sixty two number question है हमारा कि जहांगीर के दरबार में व्यक्ति चित्रकारी का विशेषज्ञ था, मंसूर, पीर सैयद, अबुल हसन या फिर दसवंत। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C, Abul Hasan दोस्तों व्यक्ति चित्रकारी का विशेषज्ञ था, जबकि दोस्तों मंसूर पशु पंछी चित्रकारी का विशेषज्ञ था। सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन है हमारा कि जहांगीर के किस दरबारी चित्रकार को पूर्व का होरम कहा जाता है? क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि आपसे पूछा जा सकता है कि पूर्व का होरम किसे कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, वेहजात नामक दरबारी चित्रकार था दोस्तों जहांगीर का, इसे पूर्व का होरम कहा जाता है। सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि आगरा में स्थित इतमादौला का मकबरा किसने बनवाया था? दोस्तों इतमादौला कौन थे? तो इतमादौला थे दोस्तों जहांगीर के ससुर, यानी कि नूर जहां के पिता थे इतमादौला। और ये इनका मकबरा दोस्तों आगरा में स्थित है। इनका मकबरा किसने बनवाया था? तो दोस्तों इनकी पुत्री ने, यानी कि नूर जहां ने। सिक्सटी फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि मध्यकालीन भारतीय इतिहास में संगमरमर से संपूर्णता निर्मित मुगलकालीन पहली स्मारक है, यानी कि संगमरमर से पूरी तरह से बनी हुई भारतीय इतिहास में पहली स्मारक कौन सी मानी जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, इतमादौला का मकबरा दोस्तों पूरे मध्यकालीन इतिहास में पहला मकबरा है जो संपूर्णतः संगमरमर से बना स्मारक है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि मुगल काल के इतिहास में सर्वप्रथम पित्रादुरा सजावट का प्रयोग किस स्मारक में किया गया था? बुलंद दरवाजे में, अलाई दरवाजे में, इतमादौला के मकबरे में या फिर ताजमहल में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, इतमादौला के मकबरे में दोस्तों सर्वप्रथम पित्रादुरा का प्रयोग किया गया था। इतमादौला दोस्तों पहला स्मारक है या पहला मकबरा है जिसमें दोस्तों संपूर्णता संगमरमर का प्रयोग किया गया है।
सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अकबर द्वारा लाल पत्थर से निर्मित शेख सलीम चिश्ती के मकबरे को किसने संगमरमर का करवाया था? यानी कि दोस्तों शेख सलीम चिश्ती के मकबरे का निर्माण तो अकबर ने करवाया था, उसमें दोस्तों जब इसका निर्माण हुआ था तो इसमें लगाया गया था लाल पत्थर, लेकिन दोस्तों बाद में संगमरमर इसमें किसने लगवाया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, जहांगीर ने। जहांगीर दोस्तों अकबर का पुत्र था। सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक ने आगरा के किले में सोने की जंजीर लगवाई थी? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जहांगीर ने दोस्तों जनता की फरियाद सुनने के लिए आगरा के किले में दोस्तों एक सोने की जंजीर लगवाई थी। इस जंजीर के माध्यम से दोस्तों जो भी अपनी फरियाद लेके आता था तो वो इस जंजीर को खींचता था, इससे दोस्तों एक घंटी बजती थी और जहांगीर ये घंटी सुनकर दोस्तों लोगों की फरियाद सुनता था। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि सर्वप्रथम गुलाब से इत्र बनाने की खोज किसने की थी? दोस्तों गुलाब से इत्र बनाने की खोज किसने की थी? क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, असमत बेगम ने। असमत बेगम दोस्तों नूरजहां की माता का नाम था। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि जहांगीर ने पत्नी नूरजहां को कौन सी उपाधि दी थी? गाजी की, सुल्तान सुल्ताना की, इक्स ए जहां की या फिर बादशाह बेगम की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, बादशाह बेगम की उपाधि दोस्तों जहांगीर ने अपनी पत्नी नूरजहां को दी थी। सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक का मकबरा भारत के बाहर स्थित है? बाबर, जहांगीर या फिर उपयुक्त दोनों? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों। यानी कि दोस्तों बाबर और जहांगीर का मकबरा भारत में नहीं बल्कि बाहर स्थित है। बाबर का मकबरा दोस्तों काबुल में स्थित है। सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन है हमारा कि जहांगीर का मकबरा कहाँ स्थित है? आगरा में, अजमेर में, शाहदरा लाहौर में या फिर गुजरात में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों लाहौर में शाहदरा नामक स्थान पर जहांगीर का मकबरा स्थित है और बाबर का मकबरा दोस्तों अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में स्थित है। इन दोनों का मकबरा दोस्तों भारत के बाहर स्थित है। सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक ने निसार नामक सिक्के चलवाए थे? जहांगीर ने, अकबर ने, औरंगजेब ने या फिर बाबर ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, जहांगीर ने दोस्तों निसार नामक सिक्के चलवाए थे। सेवेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि इकबाल नामा ए जहांगीरी के रचनाकार कौन है? जहांगीर, नूरजहां, शाहजहां या फिर मैतमित खां? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों मैतमित खां दोस्तों इकबाल नामा ए जहांगीरी के रचनाकार हैं।
74 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किसने चांदी के सिक्कों पर राशि चक्र का चित्र अंकित करने का प्रचलन किया था? अकबर ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने या फिर औरंगजेब ने? इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। सर्वप्रथम दोस्तों राशि चक्र का अंकन सिक्कों पर किसने करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, जहांगीर ने। 76 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विश्व का सबसे महंगा हीरा कोहिनूर का हीरा जहां शाहजहां ने कहाँ लगवाया था? ताजमहल में, दिल्ली के लाल किले में, मोती मस्जिद में या फिर मयूर सिंहासन में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, मयूर सिंहासन बनवाया था दोस्तों शाहजहां ने और इसमें सिंहासन में ही दोस्तों कोहिनूर का हीरा उसने जड़वाया था। 77 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कोहिनूर का हीरा शाहजहां को किसने उपहार में दिया था? मानसिंह ने, मीर जुमला ने, अबुल हसन ने या फिर दारा शिकोह ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, मीर जुमला ने दोस्तों कोहिनूर का हीरा शाहजहां को उपहार में दिया था। 78 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विश्व प्रसिद्ध तख्ते ताउस अर्थात मयूर सिंहासन का निर्माण शाहजहां के किस कलाकार ने करवाया था? दोस्तों मयूर सिंहासन को तख्ते ताउस के नाम से भी जाना जाता है। इसका निर्माण दोस्तों शाहजहां ने अपने कलाकार बेबादल खान के द्वारा इसे करवाया था। 79 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक के शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है? तो दोस्तों चित्रकला का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा जहांगीर के काल को। दोस्तों हिंदी साहित्य कला का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है दोस्तों अकबर के काल को। और स्थापत्य कला का स्वर्ण युग किसके शासनकाल को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, शाहजहां के शासनकाल को। 80 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने शाहजहां के काल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ए एल श्रीवास्तव ने दोस्तों शाहजहां के काल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है। 81 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस मुगल शासक ने पत्नी मुमताज महल की याद में विश्व प्रसिद्ध ताजमहल का निर्माण करवाया था? शाहजहां ने, जहांगीर ने, औरंगजेब ने या फिर अकबर ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, ताजमहल का निर्माण दोस्तों मुमताज महल की याद में शाहजहां ने करवाया था। 82 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ताजमहल का वास्तुकार कौन था? अबुल हसन, उस्ताद अली, दारा शिकोह या फिर उस्ताद अहमद लाहौरी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, उस्ताद अहमद लाहौरी दोस्तों ताजमहल के वास्तुकार थे। 83 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि आगरा के किले में स्थित मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने, औरंगजेब ने, अकबर ने या फिर हुमायूं ने? इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, शाहजहां ने दोस्तों आगरा के, के, के लाल किले में स्थित मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था, जबकि दोस्तों आगरा के किले का निर्माण तो अकबर ने करवाया था।
84 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि दिल्ली के किले में स्थित, यानी कि दिल्ली के लाल किले में स्थित मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? अकबर ने, हुमायूं ने, शाहजहां ने या फिर औरंगजेब ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, औरंगजेब ने। इस क्वेश्चन में दोस्तों काफ़ी कंफ्यूजन होता है क्योंकि दोस्तों दिल्ली के लाल किले का निर्माण दोस्तों शाहजहां ने करवाया था, लेकिन दिल्ली के लाल किले में स्थित मोती मस्जिद का निर्माण दोस्तों औरंगजेब ने करवाया था। उसी तरह दोस्तों आगरा के लाल किले का निर्माण तो अकबर ने करवाया था, लेकिन आगरा के लाल किले में स्थित मोती मस्जिद का निर्माण दोस्तों शाहजहां ने करवाया था। तो दोस्तों इस प्रकार चारों क्वेश्चन आपने याद रखने हैं। 85 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि आगरा के किले में स्थित शीश महल का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आगरा के किले में स्थित शीश महल का निर्माण भी शाहजहां ने करवाया था। 86 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि शाहजहां का वास्तविक नाम था सलीम, शेखू, फरीद या फिर खुर्रम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D, Khurram. 87 number question है हमारा कि शाहजहां की पत्नी जिसे वह यानी कि शाहजहां प्रेम से मुमताज महल कहकर पुकारता था का वास्तविक नाम था अर्जुमंद बानो बेगम, मेहरुनिसा, लाडली बेगम या फिर रोशन आरा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A, Arjumand Bano Begum दोस्तों मुमताज महल का वास्तविक नाम था। 88 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अर्जुमंद बानो बेगम को शाहजहां ने कौन सी उपाधि प्रदान की थी? मलिका जमाने की, लाडली बेगम, बादशाह बेगम या फिर नूरजहां की। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, मलिका जमानी की उपाधि दोस्तों अर्जुमंद बानो बेगम को शाहजहां ने प्रदान की थी, जबकि दोस्तों शाहजहां उसे मुमताज महल के नाम से भी पुकारता था। 89 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था, जो कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, शाहजहां ने दोस्तों दिल्ली के लाल किले का निर्माण करवाया था, जबकि आगरे के लाल किले का निर्माण अकबर ने करवाया था। 90 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सी इमारत शान फतेहपुर के नाम से जानी जाती है? बुलंद दरवाज़ा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अकबर का मकबरा या फिर जामा मस्जिद। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, जामा मस्जिद। दोस्तों जामा मस्जिद दोस्तों दो जगह बनी हुई है, एक तो दिल्ली में, एक है दोस्तों फतेहपुर सीकरी में। तो दोस्तों फतेहपुर सीकरी की जो जामा मस्जिद है वो शान फतेहपुर के नाम से जानी जाती है। इसका निर्माण दोस्तों अकबर ने करवाया था। 91 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? अभी दोस्तों हमने पढ़ा कि फतेहपुर की जामा मस्जिद को शान फतेहपुर के नाम से जाना जाता है, उसका निर्माण दोस्तों अकबर ने करवाया था, जबकि दोस्तों दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था ऑप्शन नंबर बी शाहजहां ने।
92 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस मुगल स्मारक में भारतीय तथा ईरानी एवं मध्य एशियाई शैली का मिश्रण मिलता है? ताजमहल में, बुलंद दरवाजे में, मोती मंजिल में या फिर शीश महल में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, ताजमहल में दोस्तों भारतीय, ईरानी और एशियाई शैली का मिश्रण मिलता है। 93 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि प्रसिद्ध संगीतज्ञ लाल खां किस मुगल शासक के दरबार से संबंधित थे? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या फिर बाबर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लाल खां दोस्तों शाहजहां के दरबारी संगीतज्ञ थे। 94 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक ने गीता और उपनिषदों का फारसी भाषा में अनुवाद किया था? शाहजहां ने, औरंगजेब ने, दारा शिकोह ने या फिर अकबर ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, दारा शिकोह ने दोस्तों गीता एवं उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था। 95 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि दारा शिकोह ने किस नाम से उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था? लघु अकबर, सलीम, सीर अकबर या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सीर अकबर के नाम से दोस्तों उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था दारा शिकोह ने। 96 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी उपाधि दारा शिकोह ने धारण नहीं की थी? लघु अकबर की, सीर अकबर की, हजरत आला की या फिर शाह बुलंद इकबाल की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, हजरत आला की। दारा शिकोह ने दोस्तों लघु अकबर, सीर अकबर और शाह बुलंद इकबाल की उपाधि धारण की थी, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है। 97 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि दारा शिकोह को लघु अकबर की उपाधि किसने प्रदान की थी? We Smith, Shahjahan, ईश्वरी प्रसाद या फिर लेलपुल ने? तो दोस्तों एक इतिहासकार हैं नेलपुल, उन्होंने दोस्तों दार, दारा शिकोह को लघु अकबर की उपाधि या लघु अकबर कहा है। 98 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने इलाही संवत के स्थान पर हिजरी संवत की शुरुआत की थी? तो दोस्तों हमने जैसा कि पढ़ा था कि इलाही संवत की शुरुआत की थी अकबर ने, जबकि दोस्तों इसको समाप्त कर हिजरी संवत की शुरुआत किसने की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, शाहजहां ने। 99 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सी पूर्णतः संगमरमर से बनी मुगलकालीन इमारत है? ताजमहल, आगरा की मोती मस्जिद, इत्मदौला का मकबरा या फिर उपयुक्त सभी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, यानी कि दोस्तों ताजमहल, आगरा की मोती मस्जिद और इत्मदौला का मकबरा, ये तीनों इमारत दोस्तों पूरी तरह से संगमरमर की बने हुई हैं। हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि ताजमहल में प्रयोग किया गया संगमरमर कहाँ से लाया गया था? ईरान से, लाहौर से, मकराना एवं आमेर से या फिर सिंधु और काबुल से? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, मकराना पड़ता है दोस्तों राजस्थान में। मकराना और आमेर से दोस्तों ताजमहल का जो प्रयोग किया गया संगमरमर है वो लाया गया था।
Hundred and one number question है हमारा कि विश्व प्रसिद्ध मयूर सिंहासन सन सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में कौन लूट कर ले गया था? तो दोस्तों मयूर सिंहासन बनवाया था शाहजहां ने। इसको दोस्तों सन सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में कौन लूट कर ले गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा नादिर शाह। नादिर शाह दोस्तों फारस का शासक था। हंड्रेड टू नंबर क्वेश्चन है हमारा कि मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक था। औरंगजेब, बहादुर शाह, मोहम्मद शाह रंगीला या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C Mohammad Shah Rangila दोस्तों मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक था। हंड्रेड एंड थ्री नंबर क्वेश्चन हमारा कि इनमें से किसे दक्षिण का टोडरमल कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C Murshid Quli Khan को दोस्तों दक्षिण का टोडरमल कहा जाता है। हंड्रेड एंड फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि शाहजहां नामा के लेखक कौन है? अमीर खुसरो, शाहजहां, अब्दुल हामिद लाहौरी या फिर इनायत खां। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी दोस्तों इनायत खां शाहजहां नामा के लेखक हैं। हंड्रेड एंड फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस मुगल शासक को निर्माताओं का राजकुमार कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी शाहजहां को दोस्तों निर्माताओं का राजकुमार कहा जाता है, क्योंकि दोस्तों शाहजहां ने अपने शासनकाल के दौरान काफ़ी निर्माण करवाए थे। हंड्रेड एंड सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक को प्रजा शाही वेश में फकीर कहती थी? औरंगजेब, अकबर, जहांगीर या फिर बाबर को? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए औरंगजेब को दोस्तों प्रजा शाही वेश में फकीर कहती थी। हंड्रेड एंड सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि दिल्ली के लाल किले में स्थित मोती मस्जिद का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया था, जो कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। दिल्ली के लाल किले का निर्माण दोस्तों शाहजहां ने करवाया था, लेकिन इसमें स्थित मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था ऑप्शन नंबर डी औरंगजेब ने। हंड्रेड एंड एट नंबर क्वेश्चन है हमारा किस गुरु की इस्लाम धर्म से ग्रहण न करने के कारण औरंगजेब ने हत्या करवा दी थी? गुरु अर्जन देव की, गुरु नानक की, गुरु तेज बहादुर की या फिर गुरु गोविंद सिंह की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी गुरु तेज बहादुर की हत्या दोस्तों औरंगजेब ने करवा दी थी, जबकि दोस्तों आपको याद होगा कि गुरु अर्जुन देव की हत्या करवाई थी जहांगीर ने। ये दोस्तों दो सिख गुरु थे जिनकी हत्या मुगल काल में हो गई थी। यही कारण है कि दोस्तों मुगलों के संबंध सिखों से अच्छे नहीं रहे, इसी कारण। हंड्रेड एंड नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस संगीत वाद्ययंत्र बजाने में औरंगजेब की दक्षता थी, यानी कि औरंगजेब किस वाद्ययंत्र को सबसे अच्छा बजा लेता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी वीणा को। हंड्रेड एंड टेन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस मकबरे को द्वितीय ताजमहल कहा जाता है? तो दोस्तों किस मकबरे को द्वितीय ताजमहल के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बीबी के मकबरे को दोस्तों द्वितीय ताजमहल के रूप में जाना जाता है।
Hundred and eleven number question है हमारा कि किस मकबरे को ताजमहल का पूर्वगामी कहा जाता है? तो दोस्तों अभी हमने पढ़ा था कि ताजमहल द्वितीय ताजमहल किस मकबरे को कहा जाता है, तो बीबी के मकबरे को। जबकि दोस्तों ताजमहल का पूर्वगामी किस मकबरे को कहा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हुमायूं के मकबरे को दोस्तों ताजमहल का पूर्वगामी माना जाता है, जबकि दोस्तों बीबी के मकबरे को द्वितीय ताजमहल के रूप में जाना जाता है। हंड्रेड एंड ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है हमारा कि बादशाह औरंगजेब द्वारा बनवाया गया बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो दोस्तों बीबी का मकबरा बनवाया था औरंगजेब ने। ये मकबरा स्थित है ऑप्शन नंबर डी औरंगाबाद में। और औरंगाबाद दोस्तों महाराष्ट्र में पड़ता है। हंड्रेड एंड थर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति किस शासक के शासनकाल में थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी औरंगजेब के शासनकाल में। हालांकि दोस्तों औरंगजेब काफ़ी हिंदुओं का कट्टर विरोधी था, लेकिन दोस्तों उसके शासनकाल में सबसे ज़्यादा हिंदू सेनापति रहते थे। हंड्रेड एंड फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक को जिंदा पीर कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी औरंगजेब को दोस्तों जिंदा पीर कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों शाही वेश में फ़कीर जनता इसे कहती थी किसे? तो औरंगजेब को। हंड्रेड एंड फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि, कि जिस प्रकार स्पेन के फोड़े ने नेपोलियन को बर्बाद किया, उसी प्रकार ढक्कन के फोड़े ने औरंगजेब को। यह कथन किस इतिहासकार का है? कैप्टन हॉकिंस, थॉमस रो, ईश्वरी प्रसाद या फिर जादूनाथ सरकार का? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जादूनाथ सरकार का यह कथन है। हंड्रेड एंड सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि औरंगजेब के काल में लिखी गई प्रसिद्ध ग्रंथ नुस्खा ए दिलकुशा के रचनाकार हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A Bhimsen Saxena. Hundred and seventeen number question है हमारा कि किस मुगल शासक ने संगीत एवं नृत्य पर प्रतिबंध लगाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी औरंगजेब ने। हंड्रेड एंड एटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस मुगल शासक के शासनकाल में भारतीय संगीत पर सर्वाधिक फारसी कृतियों की रचना हुई थी? जहांगीर के काल में, बाबर के काल में, हुमायूं के काल में या फिर औरंगजेब के काल में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी औरंगजेब के काल में। हंड्रेड एंड नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि लाहौर में स्थित बादशाही मस्जिद का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बादशाही मस्जिद बनवाई थी दोस्तों औरंगजेब ने। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि औरंगजेब का मकबरा कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए औरंगजेब का मकबरा दोस्तों औरंगाबाद में स्थित है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इस वीडियो कंटेंट की PDF भी आप दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यदि दोस्तों आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप इसे अपने फ्रेंडों के साथ भी जरूर शेयर करिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and good bye.